दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और आज मेरे पास फिर से एक बुरी खबर है। UFC 256 main event Amanda Nunes versus Megan Anderson for the featherweight title cancel हो गया है। Amanda nunes ने एक मेडिकल इशू की वजह से इस फाइट से वो बाहर हो रही हैं। वो इशू क्या है अब तक उन्होंने बताया नहीं है, लेकिन शायद वो इशू इतना सीरियस है कि फाइट से ऑलमोस्ट मोर देन एक महीने पहले वो इस फाइट से अपने आप का नाम बाहर खींच रही हैं। तो अब हमारे पास कोई मेन इवेंट नहीं है UFC 256 का, जो कि होने वाला था दिसंबर 19 को। अब क्या होगा इस इवेंट का, इस मेन मेन इवेंट में कौन आएगा, इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जो कल मैंने आपको न्यूज़ दी थी कि Islam Makhachev versus Rafael dos Anjos match cancel हो गया है, जो पहले रिपोर्ट ये थी कि वो कि इस्लाम इंजर्ड हैं, उन्होंने बताया कल कि बेसिकली वो एक स्टाफ इन्फेक्शन है, एक स्किन इन्फेक्शन है, जो कि उनके एक टीममेट को पहले हुआ था, कुछ टाइम पहले हुआ था, और शायद because of low immunity, जो कि एक आम बात है ड्यूरिंग वेट कट, उनको वो इन्फेक्शन हो गया था। ये जो लास्ट होते हैं दस दिन, दो हफ्ते, उसमें थोड़ा सा बहुत प्रेशर होता है फाइटर्स के ऊपर वेट कट करने का, अपनी ट्रेनिंग पूरी करने का, और उस टाइम पे उनका थोड़ा सा लो इम्यून सिस्टम होता है और शायद इसी वजह से उनको वो इन्फेक्शन हुआ और वो इस फाइट से बाहर हो गए हैं। अब इस्लाम को रिप्लेस करेंगे PAUL Felder, पाँच दिन की नोटिस पे वो रिप्लेस करेंगे इस्लाम को। तो अभी भी हमारे पास फाइट है आने वाले संडे को। अब बात करते हैं मेन इवेंट की, जो कि है था Anderson versus you know Amanda Nunes. जो न्यूज़ आ रही थी पहले कि शायद Conor McGregor versus Dustin Poirier match fix हो गया है, डन डील है, लेकिन जो मैंने बनाई थी वीडियो उस टाइम पे कि Dana white के अकॉर्डिंग वो डन डील है, लेकिन पोरिये कह रहे हैं कि वो अब तक खुश नहीं है अपने कॉन्ट्रैक्ट से और अब तक वो वेट कर रहे हैं सही कॉन्ट्रैक्ट का। अब शायद न्यूज़ आ रही है कि शायद ये फाइट में कुछ अड़चनें आ रही हैं, जो जो पैसा मांग रहे हैं डस्टिन पोरिये, उस पर अब तक कोई एग्रीमेंट नहीं हो पाया है UFC का और पोरिये का। तो एक महीने पहले जब आई थी न्यूज़ कि कॉनर चाहते हैं कि वो इस साल के एंड तक लड़ें, और उसमें मेन इशू ये था कि जो मेन इवेंट थे दोनों UFC 255 जो कि होगा एक हफ्ते बाद, ऑलमोस्ट डेढ़ हफ्ते बाद, और UFC 256 जो कि हमारा था दिसंबर 19 को, तो वो दोनों फिक्स थे, हमारे पास मेन इवेंट फिक्स था। लेकिन अब क्योंकि मेन इवेंट कैंसिल हो गया है UFC 256 का, तो शायद यहाँ पे कुछ चीज़ें बदल सकती हैं। अब ये कहना बहुत जल्दी होगा कि क्या सही में कॉनर वर्सेस पोरिये मैच अब कैंसिल अब नहीं हो पाएगा, क्योंकि अभी भी कुछ ऑफिशियल आया नहीं है। Dana white ने कहा था वो फाइट ऑफिशियल हो गई है, लेकिन बाद में कोई पोस्टर नहीं आया, कोई डेट नहीं आई, कोई लोकेशन नहीं आई, और अब लग रहा है कि शायद जो अभी जो न्यूज़ आ रही है कि शायद उसमें कुछ अड़चने हैं, जो पैसे का जो मैटर है जो अब तक नहीं हो पाया है सॉल्व UFC और पोरिये के बीच में, तो ये यहाँ पे शायद कुछ चीज़ें बदल सकती हैं और हम देखेंगे कि नया मेन इवेंट शायद कॉनर आ सकते हैं, बजाय नेक्स्ट ईयर लड़ने के जनवरी में, वो इस साल लड़ सकते हैं दिसंबर में 19 को। लड़ेंगे किसके अगेंस्ट थोड़ा सा मुश्किल है कहना, लेकिन अगर यहाँ पे पोरिये की बात नहीं बनती है तो शायद शायद टोनी फर्गसन या कोई और ऐसा फाइटर आगे आ सकता है। इंटरेस्टिंग टाइम इंटरेस्टिंग टाइम लेकिन पर्सनली मैं चाहूँगा कि शायद पोरिये और UFC के बीच में बात बन जाए, क्योंकि पोरिये एक मैच ऑलरेडी ना कर चुके हैं अगेंस्ट टोनी फर्गसन, जो कि होने वाला था हबीब वर्सेस गेची कार्ड में, और फिर से वो एक, एक अच्छी फाइट होती ऑब्वियसली, और अब फिर से एक बहुत ही अच्छी फाइट अगर वो नहीं कर पाएंगे because of money issue, because of you know agreement issue, तो I think ये अच्छा नहीं है उनके लिए। अगर वो खेलते हैं कॉनर से तो ऑब्वियसली, और वो जीतते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होगी। जो भी फाइटर अब तक जीता है कॉनर से वो स्टार बन गया है, चाहे वो हबीब हो चाहे वो नेट डियाज हो। और I think अगर वो इस फाइट से अगर वो उनकी कुछ हो, जो भी शर्तें हैं वो नहीं हो, पूरी हो पा रही हैं तो ऑब्वियसली थोड़ा थोड़ा ये सैड होगा, खासकर पोरिये के लिए, क्योंकि I think वो अब अपने करियर के बिल्कुल बहुत नाजुक पॉइंट पे हैं। यहाँ पे एक win against Conor, I think again वो फिर से आ जाएंगे शायद you know title title की लिस्ट के अंदर कि ये कौन लड़ेगा टाइटल के लिए। बट देखते हैं क्या होता है दोस्तों। बट मेन न्यूज़ ये है कि अब जो मेन इवेंट है वो नहीं हो पाएगा, Amanda Nunes versus Megan Anderson, और PAUL Felder रिप्लेस करेंगे ISLAM Makhachev को आने वाले संडे को FIGHT NIGHT को।